बहुत समय पहले की बात है एक ओरत थी जिसका एक छोटा सागर था उस घर में उसके दो बच्चे अपने पती के साथ रहती थी एक दिन की बात वे बाहर जा रही थी तभी उसको अपने गर के सामने तीन रंग बिरंगे साधू दिखाई दिये उनको देखकर वे कुछ भी बोली नहीं और चुप चाप जाने लगी तभी उन में से एक साधू ने बोला क्या हमको आपके घर में खाना मिलेगा मैं बोली क्यों नहीं चले आप लोग अंदर अभी मैं आती हूँ तभी उन में से एक सादू बोला क्या आपके पती देव आपके गर में है औरत ने बोला नहीं है अभी वे बाहर हैं कुछ देर में आ जाएंगे साधू ने बोला जब आपके पती आएंगे तब ही हम लोग आएंगे ओरत ने बोला ठीक है थोड़े देर में उसका पती आ गया और उसने अपने पती को सारी कहानी बात बता दी उसके पती ने बोला जाओ अब बुला कर ले आओ जब बाहर गई तो उसने उन साधूं को बोला बाबा आ जाओ खाना खाने अब मेरे पती आ गए है तब ही उनमें से एक साधू ने बोला बेटी हम तीनों एक साथ किसी भी घर में नहीं जाते हैं और ती सुनकर वहीं रुक गई और बोली ऐसा क्या है जो आप तीनों एक साथ गर में नहीं जाते हैं फिर एक साधू ने बोला मैं प्रेम हूँ और ये दोनों में एक धन था और एक सफलता है हम तीनों में कोई भी किसी के गर में जब भी जाता है उसके गर में वही चीज आ जाती है औरत बहुत ही खुश हो गई और बोली आप लोग यहीं रहो मैं अपने पती से पूछ कर आती हूँ वैं दोड़ते हुए गई और अपने पती के पास गई सारे बात बताई तब पती ने बोला दन वाले सादू को बुला लेते हैं लेकिन पती ने कहा सफलता वाले सादू को बुला लेते हैं सफलता मिल जाएगी तो दन अपने आप आ जाएगा फिर दोनों में बहुत लंबी बहस के बाद सोचा क्यों ना दन और सफलता दोनों को एक साथ बुला ले इसके बाद ओरत बाहर राई और बोली हम दन और सफलता दोनों को एक साथ ले जाना चाहते हैं ये बात सुनकर तीनों सादू मुस्कुरा दिये और बोले बेटा अब हम में से कोई भी नहीं जाएगा क्योंकि हम ल दन और सफलता को एक साथ बुलाते हैं, यह बात सुनकर उस ओरत को बहुत है अफसोस हुआ और उदास मन से घर में चली गई, इस कहानी से हम लोगों को यही सीख मिलती है कि कभी भी लालच में आकर कोई काम ना करें, अगर मैं ओरत प्रेम को घर में बुला लेती तो दन और स दोनों उसके साथ अपने हाप आते, प्रेम से जो दुनिया को जीतता है, वही सफलता पाता है, तो उसने क्या गलती करी लालच कर दिया, दन और सफलता के लिए, थो नहीं सोचाए की प्रेम से तो दुनिया को जीता जा सकता है